नमस्कार, मैं राहुल शर्मा, आप देख रहे हैं SPN9NEWS। स्वागत है आप सभी का हमारे इस खास प्रोग्राम में। प्रोग्राम की शुरुआत इस वक्त हम कर रहे हैं चुनावों से। जी हाँ, अगले साल से कई राज्यों में विधानसभा चुनाव होने वाले और चुनाव से पहले कांग्रेस पार्टी के लिए बेहद बड़ी खुशखबरी निकल कर सामने आई है। जी हाँ, चुनाव से पहले आखिरकार क्या खुशखबरी है कांग्रेस के लिए और क्या वाकई उत्तर प्रदेश में इस बार पासा पलटना तय है? सबसे पहले बात करेंगे वो खुशखबरी है क्या। वो खुशखबरी है उत्तर प्रदेश के चुनाव से पहले, पंजाब चुनाव से पहले, गोवा चुनाव से पहले, उत्तराखंड चुनाव से पहले जो सर्वे है वो ये इशारा करते हैं कि इस बार कांग्रेस पार्टी को चुनाव में बेहद बड़े स्तर पर फायदा मिलता नजर आ रहा है। जी हाँ, चुनाव से पहले कांग्रेस पार्टी के लिए खुशखबरी है कि जो सर्वे वो इस और इशारा कर रहे हैं कि कांग्रेस बड़े अंतर से चुनाव जीत सकती है, क्योंकि पार्टी लगातार जो रणनीतियां बना रही है, पार्टी में लगातार जो बड़े स्तर पर फेरबदल हो रहे हैं, कांग्रेस पार्टी महासचिव प्रियंका गांधी की रैलियां, राहुल गांधी की रैलियां और पार्टी आलाकमान सोनिया गांधी का लगातार एक के बाद एक कई बैठकें करना, ये सब सियासी संकेत है कि पार्टी में बदलाव हो रहा है और जनता इस बदलाव से खुश है, क्योंकि जनता ये देख रही है कि कांग्रेस पार्टी है वो पहले वाली पार्टी नहीं रही है जो केवल परिवारवाद को आगे बढ़ाए। आज पार्टी में बड़े स्तर पर युवा नेताओं को जगह तो दी जा रही है और पार्टी में यह भी तय किया जा रहा है कि कैसे युवाओं को के भविष्य को बेहतर किया जाए, क्योंकि प्रियंका गांधी की यही सोच है कि इस बार युवाओं को ज्यादा से ज्यादा जोड़ा जाए पार्टी के साथ और युवाओं को आगे बढ़ाया जाए। तो यहाँ पर उत्तर प्रदेश के विधानसभा चुनाव से पहले भी जो सर्वे सामने आए वो सर्वे ये इशारा करता है कि आने वाले समय में प्रियंका गांधी की मेहनत सफल हो रही है। सबसे पहले बात कर लेते हैं कि उत्तर प्रदेश का जो चुनावी सर्वे वो क्या कह रहा है और आखिरकार चुनावी सर्वे अचानक बदल कैसे गया। जो चुनावी सर्वे अभी तक ये इशारा कर रहा था कि योगी आदित्यनाथ को सत्ता मिलनी तय है, बीजेपी का चुनाव जीतना तय है, आखिरकार वो चुनावी सर्वे बदल कैसे गया। दरअसल ये देखा जा रहा है कि चुनाव से पहले कांग्रेस पार्टी महासचिव प्रियंका गांधी जो लगातार बड़े स्तर पर रैलियां करती नजर आ रही हैं, कांग्रेस पार्टी महासचिव प्रियंका गांधी जिन्होंने एक के बाद एक जनता के लिए कई बड़े ऐलान किए और प्रियंका गांधी के इन्हीं ऐलान का असर है कि आज उत्तर प्रदेश की जनता प्रियंका गांधी के साथ जुड़ चुकी है। जी हाँ, उत्तर प्रदेश की जनता ये समझ चुकी है कि एक और जहां तमाम राजनीतिक पार्टी के नेता जो सत्ता की मलाई खाने की कोशिश कर रहे हैं, जो तमाम राजनीतिक पार्टी के नेता सत्ता का सुख लेने की कोशिश कर रहे हैं, वहीं दूसरी ओर कांग्रेस पार्टी जनता के मुद्दों पर बात कर रही है। कांग्रेस पार्टी जनता की सेवा के लिए आगे बढ़ती नजर आ रही है और प्रियंका गांधी की मेहनत देखकर जनता ये कह रही है कि इस बार मौका कांग्रेस पार्टी को दिया जाएगा, क्योंकि जनता कई बार ये कह चुकी है। जब हम लाइव प्रोग्राम करते हैं तो बहुत सारे दर्शक हमारे साथ उस वक्त जुड़ते हैं और वो अपनी बात बताते हैं। उन्होंने बताया भी है कि एक, एक, एक बार कांग्रेस पार्टी को जरूर मौका दिया जाना चाहिए, क्योंकि बसपा को मौका दिया गया है, समाजवादी को मौका दिया है, बीजेपी को मौका देकर देख लिया, लेकिन कांग्रेस को मौका नहीं दिया। तो आज कांग्रेस को मौका दिए जाने की बात होती नजर आ रही। तो मौजूदा समय के अंदर ये देखा जा रहा है कि कांग्रेस पार्टी को उत्तर प्रदेश में बहुत बड़ा तोहफा मिलता नजर आ रहा है। उत्तर प्रदेश में बहुत बड़े अंतर से कांग्रेस पार्टी चुनाव जीतती नजर आ रही। कांग्रेस पार्टी की लगातार ताबड़तोड़ रैलियां, प्रियंका गांधी के लगातार एक के बाद एक कई बड़े फैसले, और ये भी देखा जा रहा है कि प्रियंका गांधी के फैसलों का असर है, प्रियंका गांधी की रणनीतियों का असर है कि बहुत बड़े हद तक जनता आज प्रियंका के साथ जुड़ रही है, जनता आज कांग्रेस के साथ जुड़ रही है। यानी कि ये कहा जाए कि फिलहाल प्रियंका गांधी के आने से उत्तर प्रदेश में बदलाव तो जरूर हुआ है, प्रियंका गांधी के आने से उत्तर प्रदेश की तस्वीर जरूर बदली है। हालांकि अगर बात करें तो मौजूदा समय के जो हालात हैं वो इस और इशारा करते हैं कि आने वाले समय में बहुत बड़े हद तक कांग्रेस पार्टी को फायदा मिलता नजर आएगा। तो एक और जहां ये देखा जा रहा है कि चुनावी सर्वे जो ये बताने शुरू कर चुके हैं कि इस बार प्रियंका गांधी की मेहनत सफल हो रही है। उत्तर प्रदेश में ऐसे कौन-कौन से वोटर हैं जो इस बार बीजेपी का साथ छोड़ रहे हैं, ये भी समझने वाली बात है, क्योंकि उत्तर प्रदेश में मौजूदा समय के अंदर सत्ता पक्ष के हालात सही नहीं है। सत्ता पक्ष के लिए खुशखबरी नहीं आ रही है, क्योंकि सत्ता पक्ष से जनता इस बार नाराज है। तो शुरुआत उनसे कर रहे हैं कि कौन-कौन से बड़े वर्ग के वोटर हैं जो योगी सरकार का साथ छोड़ रहे हैं। दरअसल सबसे पहले शुरुआत कर लेते हैं हिंदू वोटर्स की, ब्राह्मण वोटर्स की। उत्तर प्रदेश में ब्राह्मण वोटर्स की तादाद बहुत बड़े हद तक है और यही ब्राह्मण वोटर है जो हमेशा से बीजेपी के साथ खड़ा रहा है, लेकिन इस बार ब्राह्मण वोटर बीजेपी से अलग हो रहा है। इस बार ब्राह्मण वोटर बीजेपी का साथ छोड़ रहा है और यह भी देखा जा रहा है कि मुस्लिम वोटर्स भी अब की बार बदलते नजर आ रहे हैं। जी हां, जो पहले मुस्लिम वोटर्स एक तरफा अखिलेश यादव को समर्थन करते थे, अखिलेश यादव को वोट करते थे, वही वोटर जो है इस बार प्रियंका गांधी के साथ जुड़ रहे हैं। देखिए, मुस्लिम वोटर्स आ, समाजवादी पार्टी का साथ छोड़कर कांग्रेस के साथ जुड़ते हैं और उत्तर प्रदेश में जो ब्राह्मण वोटर्स हैं वो भी सत्ता पक्ष का साथ छोड़कर कांग्रेस के साथ जुड़ते नजर आ रहे हैं। तो मौजूदा समय में ये दोनों बड़े वोटर्स हैं जिनका रुख अब कांग्रेस की तरफ होता नजर आ रहा है, क्योंकि प्रियंका गांधी जब से उत्तर प्रदेश में आई हैं तब से उन्होंने जनता के मुद्दों पर बात की है। उन्होंने हिंदुओं को भी आगे बढ़ाने की बात कही है, ब्राह्मणों को भी आगे बढ़ाने की बात कही है, मुस्लिम वोटर्स को भी आगे बढ़ा, आगे करने की बात की, तो हिंदुओं पर भी ध्यान है, मुस्लिमों पर भी ध्यान है, यानी कि उत्तर प्रदेश में तमाम जाति समुदाय के धर्म के लोगों को आगे बढ़ाने का काम प्रियंका गांधी कह रही है। प्रियंका गांधी ने जितने भी बड़े ऐलान किए उसमें भेदभाव नहीं किया है। प्रियंका गांधी का ऐलान है कि अगर 20 लाख लोगों को रोजगार दिया जाएगा, बेरोजगारी भत्ता दिया जाएगा, युवाओं को रोजगार देने के लिए नई स्किल्स शुरू की जाएगी, तो ये सबके लिए, किसी एक के लिए नहीं है। उत्तर प्रदेश में प्रियंका गांधी का ऐलान है कि 20 लाख रुपए तक का इलाज मुफ्त हो जाएगा, तो ये सबके लिए है। उत्तर प्रदेश में आशा वर्कर को हर महीने दस हजार रुपए मिलेंगे, तो ये सभी आशा वर्कर के लिए। तो ये देखा जा रहा है ना कि उत्तर प्रदेश में एक और जहां प्रियंका गांधी सबको साथ लेकर चलने की बात कर रही हैं, एक और जहां प्रियंका गांधी सबको आगे बढ़ाने की बात कर रही हैं, और दूसरी तरफ उत्तर प्रदेश से तस्वीर निकल कर आ रही है कि सत्ता पक्ष जो है वो अब बड़े स्तर पर अपनी मनमाना, अपना मनमाना रवैया शुरू कर चुका है, लेकिन जनता अब चाहती है बदलाव हो। देखिए कितनी हैरान करने वाली बात है कि एक और जहां प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हाल ही में आ, लाइव आ, वो उन, आ, लाइव आए थे और जिस तरह से उन्होंने बताया कि आ, जो वैक्सीन की शुरुआत जनवरी से जो की जाएगी और फ्रंट लाइन वर्कर्स जो हैं, जो हेल्थ वर्कर्स हैं, उनको वैक्सीन की डोज दी जाएगी। यानी कि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी कहते कुछ है और होता कुछ और है। ये देखा जा रहा है कि एक और जहां वो आ, केवल हेल्थ वर्कर्स हैं, फ्रंट लाइन वर्कर्स, उनकी तारीफ करते नजर आ रहे थे, लेकिन आज ये देखा जा रहा है कि वही डॉक्टर्स, वही हेल्थ वर्कर्स जो हैं आज सड़कों पर प्रदर्शन कर रहे हैं। आज पुलिस उन पर लाठियां बरसा रही है, आज पुलिस उन पर अत्याचार कर रही है और घसीट घसीट कर बसों में भरा जा रहा है। उसकी खबर हमने अपने दर्शकों को दिखाई भी है और ये हमने बताया कि सरकार किस तरह से केवल मौजूदा समय में चिकनी चुपड़ी बातें कर रही है, मौजूदा समय में केवल जनता का दिल जीतना चाहती है। ये चार दिन की चांदनी है जो सरकार दिखा रही है, लेकिन जनता को समझना चाहिए कि अभी तक मोदी सरकार किसानों पर डंडे चलवा रही थी, युवाओं पर डंडे चलवा रही थी, अब डॉक्टरों पर शुरुआत कर दी गई है। डॉक्टरों पर अत्याचार हो रहा है, किस तरह से उन्हें घसीटा जा रहा है, घसीट घसीट के उन्हें आ, बसों में भरा जा रहा है, उन्हें वहां से खदेड़ा जा रहा है। और डॉक्टर्स की मांग केवल इतनी ही है कि जो नीट परीक्षा है उसको लेकर काम सरकार करे, जो देरी हो रही है उसको उसमें देरी ना हो। तो जो बात डॉक्टर्स कह रहे हैं, जो बात डॉक्टर्स रख रहे हैं, सरकार उसको नहीं मान रही है, जबकि सरकार क्या कर रही है, उन डॉक्टरों को घसीटा जा रहा है। कितनी हैरानी वाली बात है कि आज हम ऐसे लोकतंत्र में रह रहे हैं जहां पर लोकतंत्र का मतलब ही खत्म हो चुका है। आज यहां पर किसान अपनी आवाज नहीं उठा सकता, युवा अपनी आवाज नहीं उठा सकता, डॉक्टर अपनी आवाज नहीं उठा सकता, तो आखिरकार ऐसी सरकार का रहने का मतलब ही क्या? तो ये जनता को तय करना है ना। इसीलिए तो कहा जा रहा है कि जनता जनार्दन है। देखिए जनता जैसा फैसला करेगी वो तो सबको स्वीकार करना पड़ेगा, लेकिन जनता इस बार अगर गलती कर बैठी तो आने वाले समय में नुकसान जनता को ही उठाना पड़ेगा।
क्योंकि जनता अगर चाहती है कि वो ऐसी सरकार चुने जो उन पर अत्याचार करे, महंगाई को बढ़ाए, देश की अर्थव्यवस्था को खराब करे, लगातार जीएसटी बढ़ाए, लगातार खाने पीने के रेट बढ़ाए, तो जाहिर सी बात है अगर जनता ऐसी सरकार चाहती है तो ऐसी सरकार को वोट करे। और अगर जनता चाहती है कि बदलाव हो, सबको अधिकार मिले और उस देश में हालात पहले जैसे हो जाएं जैसे कांग्रेस के शासनकाल में था, किस तरह से सबको आजादी मिली थी, किस तरह से कांग्रेस के शासनकाल में सबको खुले तौर पर बोलने की आजादी थी, सबके लिए सरकार उस वक्त काम करती थी। अगर ऐसी सरकार चाहिए तो जाहिर सी बात है कांग्रेस को मौका देना पड़ेगा, प्रियंका गांधी को मौका देना पड़ेगा। और जनता अगर जितने बड़े हद तक आज कांग्रेस के साथ जुड़ेगी, प्रियंका गांधी के साथ जुड़ेगी, इसका आने वाला फायदा फायदा जो है वो कांग्रेस को ही मिलता नजर आएगा। क्योंकि मौजूदा समय के अंदर क्या देखा जा रहा है कि बहुत बड़े हद तक जनता जो है वो कई चीजों को देख रही है, लेकिन चीजों को देखकर समझना जरूरी है, क्योंकि सरकार, जनता जितना ज्यादा समझदार होगी उसका फायदा जनता को होगा। क्योंकि आज डॉक्टर्स खतरे में है, किसान खतरे में है, युवा खतरे में है और जनता खतरे में। क्यों? क्योंकि जनता, क्योंकि ये लोग आवाज नहीं बुलंद कर सकते, अपनी बात नहीं रख सकते। और आज जो सच्चाई के साथ चल रहा है, सरकार उस पर लाठी डंडे चलवाती है, उसे जेलों में बंद करवा देती है। तो ये तो वही वाली बात हो गई जैसे ब्रिटिश हुकूमत का राज भारत पर था, यहाँ की जनता पर था, हिटलर की याद आती नजर आ रही है। तो सरकार जिस तरह का काम कर रही है, इसका मतलब ये कि सरकार केवल जनता को बेवकूफ बना रही है, सरकार देश को बेवकूफ बना रही है और जनता को बेवकूफ बनना नहीं है। क्योंकि चंडीगढ़ नगर निगम चुनाव के नतीजों ने ये बता दिया कि जनता बदलाव चाहती है। चंडीगढ़ नगर निगम चुनाव में आम आदमी पार्टी पहले नंबर पर आई है और जिस तरह से बहुत बड़े अंतर से बीजेपी को झटका लगाए, इसका मतलब यह है कि अब शुरुआत जनता कर चुकी है और ये तो शुरुआत है। उत्तर प्रदेश में भी इस तरह के हालात देखने को मिल सकते हैं। तो जनता को तय करना है कि वो कैसे सरकार में रहना चाहते हैं, जनता को तय करना है कि वो कैसे माहौल में रहना चाहते हैं। क्या वो महंगाई से छुटकारा चाहते हैं, बेरोजगारी से छुटकारा चाहते हैं, क्या वो गिरती अर्थव्यवस्था से छुटकारा चाहते हैं, व्यापार बिजनेस सब आगे बढ़ाना चाहते हैं। तो इसके लिए जनता को बदलाव करना पड़ेगा, क्योंकि मोदी राज में ये सब नहीं हो पाएगा। और जनता जिस तरह से बदलाव करेगी उसका फायदा उन्हें आने वाले समय में जरूर मिलता नजर आएगा। देखते हैं कि आखिरकार जनता बदलाव करती है नहीं, लेकिन आज के लिए मुझे इजाजत दीजिए, नमस्कार।